अलो मेरा नाम डॉक्टर धीपक केड़कर है मैं साइकेड्रिस्ट इपनो थेरेपिस्ट सिक्सालोजिस्ट डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट एनलपी ट्रेनर और एक कोच हूं आज मैं आपको बताने माला हूं नीन के बारे में नीन जो है हर व्यक्ति को बहुत ही जरूरी है और उसके मांसिक स्वास्ति के लिए नीन पूरी होना वो जरूरी है अभी लोगों को यह सवाल आता है कि नीन होना कितनी कुछ लोग बहुत ही आलसी रहते बहुत सोते रहते औ एक चार घंटे निन लेके काम कर सकेंगे एवरेज जो है एवरेज इनसान जो है उसको 24 गंटे में साथ से आट गंटे निन की जर्रोस है ऐसा एक सरवे किया गया ग्रीशच किया गया है कि के ऐसे तीन गुरूप कि ये लोग होंगे सकते लाग अव्यार में घुर्य से अवय और एक गृव को चार घंटी की नेंढे हैं एक गृप को छे गंडी के नेंढे हैं एक गृप को आएँ गंटी की नेरे प्दिया है और वो चार घंटी की नेनने के पाद में उन्होंने 8 घंटे नीन लिया उनका परफॉर्मस जो था वो सबसे अच्छा था उन्होंने पूरा अच्छा परफॉर्मस दिया उसमें से निश्करश निकला कि जो लोग 8 घंटे नीन लेते हैं तो उनका परफॉर्मस अच्छा हुआ उन्होंने अच्छा काम कर सके दिन बर उनको आटेंशन कॉंसेंट्रेशन अच्छा था और एक वो रिसर्च जो है उसमें यह निकाला उन्होंने एवरेज कि एवरेज आत्मी को आर घंटे नीन की जरूत है तो ऐसा बोलते हैं कि एवरेज हपते में एक हपते में पचास घंटे से लेकिए चपन घंटे तक कुछ लोगों को दोपर में 15 मिनित आदा घंटा नीन लेते हैं और उनको वो इसके हैबिट लग चुके है कोई भी मानसिक बीमारी में सबसे पहला लक्षन जो होता है और वो होता है कि नीन नहीं आना एक तो नीन आती नहीं मतलब नीन लगती नहीं जल्दी और समझे नीन सबस्क्राइब रूगन बाज़ते ठीन चार गंटे पार सोता है को डिपरेसन अगमारी में सुभाजा जल्दी जाता distributed मैंिजाता लाट को ड़ी सोता है मैनिय की विमारी हरस्भ भायू उसमें दो तिन घंडे में उसका काम हो जाता और वो सोतने इंनेता है और नियोहे जात कुछ लोह उंको सर्फ निनलाने की बिमारी होती है मिलाएब बाकियों वह सब अच्छा करते है और बोलुते हैं चांजों निनलाती हिए दू पूषे वह कितने घंट लीनलाक मेहां निनन आ रही है वह दो मैनें से दीनलाने निनन आ रए एक्चुली वो सही नहीं बोल रहे हैं कि इनके घरवाले ये बोलते हैं कि ये तो सोते रहते हैं हमने देखा हुआ इनको सोते हुए तो नीन आती नहीं है ऐसा उनको लगता है नगर वो मुझा बहुत सारे सपने आधे यह I is aée बहुत सारे विचार चालू थे ओंसे लगते हैं ऑंग अपनीख लेना है तो कुछ बाते कुछ चंद बाते में आपको बताता हूं एक तो गया कि रेगुलर स्ली पिंग अवर्स ॉललव हर आपके जो सोने के घंडें सोने का समय है वह जर्यूर यह नःख की जिए शाम को रात को दशते से सबरे पाम बजे तक तक हें तो वह रखो है कि बारत को बार्रा से सद्वी सोह को कि दोपर में सोने का नहीं कि रात को जब सोते हैं तो सोने के समय बहुत सारे emotional भावना प्रधान जो कोई Serial से या कोई ड्रामा है कोई पिक्चर है या ड्रावने पिक्चर है वो देखने का नहीं है रात में कोई जंजट जगडा वहां से दूर रहना है वो करने का नहीं है एकदम लाइट मुवी कोई देख रहे है बहुत ही लाइट-लाइट मुवी या फिर कोई लाइट-लाइट मुजिक सुन रहे है या कोई motivational किताब पढ़ रहे है या कोई पढ़ाई कर रहे है अपने वि तो साथ बजी के बाद में खाना थे और अधाका खाना चाहिए जो हो है कि रात का क्ना अथे होना है बहुत जादा बहुत ज़्यात खाना ख़रे वह नहीं होना चाहिया हक्या है बेडरूम में ब्ल्यू लाइट है तो वह अच्छा है, एक ही जगा पे सोते हैं, एक ही कम्रे में सोते हैं, और नीद में फोन आफ करके संभव है तो, मोबाइल आफ करके सोने का है, और टीव देख के सोने का नहीं है, कभी भी, तो यह मेरी करते हैं कुछ लोग बोलते कि ने संदान करके सूना तुम नच्छे आती कुछ लोग उनका कोई रिसर्च बोलता है कोई बोलता है कि ने दूद पीके सोये तो अच्छी निन आएंगी तो ऐसे अलग-अजग-अलग है नीन के लिए कोई भी गुली लेना नहीं है नीन के समय यखे आप बेड़ पर लेटे लेटे शवासन करते हैं तो बहुत अच्छी नीन आसकताइएं या फिर अपर सेलफ हिपनासिस करना स्वonstности करना और दभी संवन मन में स्वैंख सूचन आजे ना नीन की लेटे है और सोने के बाद स्वयम सुचना देते स्वसंवान करते उसमें सुचना देते तो जल्दी नीन आ जाएगी और एकदम सबीरे उठेंगे तो फ्रेश लगेंगा मैसुस तो इसे नीन के कुछ-कुछ आपको मैंने तरीके बता है कि जिससे की क्योंकि नीन अच्छे हो होना जरूरी है और यह आप लेते हैं तो आपका मानसिक स्वास्ते शारीक स्वास्ते अच्छे रहेगा और दिन भर एक अच्छी उत्पाद अकता से काम करेंगे प्रोड़क्टीवीट अच्छी रहेगे तो टेक गुड़नाइट स्लिप अच्छी नीन लेते जाओ आपके परिचर में बहुत सारे लोग होंगे कि जिनको नीन नहीं आती होंगे या शांति की निन ने आती होंगे तो ऐसे हो झाल झाल